कुश्चन नमबर 9 इसका न मैं आपको वीडियो प्रोवाइड करूँगा मैंने इसे रिकॉर्ड कर लिया था इसका मैं वीडियो दूँगा ठीक है इसका मैं solution दूँगा तो ये एक बार homework में रहेगा ट्राइ करिएगा homework के बाद आप सभी को इसका वीडियो प्लेगा कुश्चन नमबर 10 प्रोविडेंट फंट एंड गुड्स लॉस बाइफायर ये भी दिया था न खूब सारे अड़्जस करना है इसको हो गया फिर भी कर लेते हैं क्योंकि ओनलाइन में नहीं हुआ न इस तोर बैलेंशीट पीछे बना लेते हैं यहां पर बड़ी दिक्कत हो रही है बैलेंशीट यहां पर पूरा रिजस्मेंट करकर के करकर के न बहुत चोटा हो जा रहा है तो बहतर है बैलेंशीट पीछे बना लेजाएंगा न इसका एक काम कर सकते हैं हम कुश्चन इस पेज पे भी दिखा दें ताकि आपको दिक्कत ना हो अब दूनों पेज पे कुश्चन रहेगा तो दिक्कत नहीं रहेगा हमें ठीक है सेम कुश्चन है यह हमारा क्या है ट्रेडिंग एंड प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट ठीक है और जो दूसरे साइट है डैट इस बैलिंग शीट मैं फॉर्मेटिंग में टाइम नहीं लेना चाहता जाथा मैं सीधा कुश्चन करवाँगा इसलिए फॉर्मेटिंग बगर आपको एक्जाम में तो करके याने चलिए फ लाग असी हजार तो मैं टू पर चेज लिख रहा हूं एक लाग असी हजार इंसाइड में इसके बाद क्या है ओपनिंग स्टॉक देट इस दस हजार टू ओपनिंग स्टॉक देट इस 10,000 बाहर के साइट लिख दिया और क्या दे रखा है इसको थोड़ा से इदर कीच लेते हैं इसके बाद क्या दे रखा है पी एफ इस पर ध्यान देजेगा पी एफ रेमिटेंस इंक्लूडिंग दा प्रोप्राइटर कॉंट्रीब्यूशन 50% अग पी एफ रेमिटेंस क्या होता है सबसे पहले हमें समझना होगा सर पी एफ क्या होता है सबसे पहले समझना होगा यह प्रोवीडेंट फंड अब आप ध्यान दीजिएगा जो मैंने एक होमवग दिया वहां पे भी काम आएगा माल लेते हैं कि आप एक बिजनस है इस बिजनस के अंदर माल लेता हैं ये x, y, z कोई भी बिजनस है company है और एक employee जब job करने जाएगा यहाँ पे तो normally आप सभी जब पढ़ रहे हैं तो आप लोग का एक target जरूर सेट होगा कि हम job पे चले जाएंगे इधने time बाद तो job पे चले जाएंगे ठीक है न ये set रहता है target माल लेता हैं कि ये 25 साल कि जब इसकी उमर होगी तो ये क्या करेगा जौब के लिए चले जाएगा कहीं भी जाए जौब के लिए जरूरी नहीं कि वहाँ जाए तो ये finally 25 साल के बाद ये जौब के लिए company के अंदर चला जाएगा कौन चला जाएगा सर Mr. A चला जाएगा अब बताओ इसकी नौकरी करने की capacity कितने साल तक रहेगा क्या ये 100 सालों तक नौकरी कर सकता हैं आपर नहीं कर सकता हैं कुछ limits जब तक इसके बुड़ापा नहीं आ जाता तब तक नहीं करेगा तो normally government का rule है कि आप किसी भी वेक्ती को 14 साल से कम वाले बच्चे को नौकरी पे नहीं रख सकते और 60 साल से उपर वाले वेक्ती को नौकरी पे नहीं रख सकते लेबर लौ का rule है ये वो अलग बात है कि आप देखते हैं बच्चे कर रहे होते हैं वो छुपागे करवा रहे होते हैं काम अगर 14 year below कोई बच्चा कहीं काम करता है आप complain करोगे तो उस दुकान वाले के दुकानदारी बंद हो सकती है और 60 साल से उपर को नहीं रखना ते और हलाकि 60 साल से उपर के वक्ति को ना कभी भी ना जनरली दुकानदार मतलब बिजनसमेंट रखना भी नहीं चाहता क्योंकि वो उतना efficiency काम नहीं कर पाता ठीक है ना तो अब यह अपनी उमर का देखा जाया है तो इस बिजनस के अंदर total 45 year और इसको देगा 45 जादा हो गया ना 35 year और देगा इसक 35 year अब यहाँ पे इसको मान लेते हैं let's suppose के हर मेने का इस वक्ति को 30,000 रुपए salary मिलता रहा था हर महिने इस वेक्ति को 30,000 रुपे का सेलरी मिल रहा होगा तो ये यूज भी कर रहा होगा लेकिन अब मान लेते हैं कि इसकी उमर 80 साल तक ये जिन्दा रहता है तो आने वाले 20 सालों तक इसको अपना जीवन जो है वो चलाना काफी कटिन हो जाएगा और इसको dependent होना पड़ेगा अपने बच्चों के उपर या किसी और के उपर totally तो government कहता है कि भाईया हमें आपके business में इसने अपनी पूरी जीवन लगा दी तो business आपकी जिम्मेदारी बनती है आपकी responsibility बनती है कि आप इसका आगे तक खयाल रखें मतलब 20 साल आपने तो इसका मान लेतने ही कि एकदम वो वाला life जो कि आपके use का था आपने use कर लिया बाकि आपने fact दिया इसका मतलब आपको आगे तक ध्यान रखना होगा और इसके लिए आपको क्या-क्या देना होगा आपको इसको pension देना होगा जो कि अभी देखा जाए तो एक मान लेते अंदूलन वगरे भी चल रहा है कई जगभे pension का आपको इसको graduate देना होगा और आप एक काम और करो इसको 30,000 रुपे मत दो इसको एक काम करो आप 3,000 रुपे इसके salary में से काट लो और इसको कितना दो मातर 27,000 और अब इसके hand में in hand की बात करें तो employee के hand में कितना जाएगा 27,000 लेकिन employee की salary कितनी consider की जाएगी 30,000 अब employee बोलेगा 27,000 क्यों तो government का rule है काट लिया गया अब ये जो 3,000 आपने काटा है उसे एक government का office होता है government office ये 3,000 रुपे आपको काट के अपने पास नहीं रखना ये जो 3,000 आपने काटे हैं इसके salary में से इस 3,000 रुपे को जमा करवा दो जाके government office में और सिर्फ 3,000 नहीं आपको अपने pocket से भी 3,000 और निकालने पड़ेंगे और ये भी 3,000 रुपे आप जाईए और जमा करवा दिजिये कहाँ पे government office में तो देखा जाए तो इसका total जो है हर महिने का कितना जमा होगा अब हर महिने का 6,000 काम कितने करेगा 25 साल तो 25 इंटू में 12 महिने तो आप देखो कितना जमा कर पाएगा ये पूरे 25 सालों में 25 इंटू में 12 300 महिने इंटू 6,000 तो एक 18 लाक रुपे इसका जमा हो जाएगा और इसके उपर ब्याज ब्याज लगा के करीब 25 लाक रुपे मिलेगा और मेरे हिसाब से इसको अगर इतने सारे पैसे दे दिये जाए ये हो गया पेंशन हो गया ग्रिजुटी हो गया तो इसको अपने 60 साल के उमर के बाद अगर इसको अपने बेटे-बेटी की शादी करनी है वो भी मैनेजिबल कर लेगा अगर अपने लिए एक छोटा सा घर वर लेना है सांती के लिए वो भी तो गौवर्मेंट इस बुढ़ापे का ख्याल रखने के लिए अगर अगर गौवर्मेंट ये रूल नहीं बनाया तो फिर गौवर्मेंट को वोट तो ये तो पूरी जिंदगी दे सकते हैं ऐसा तो ह तहां पे देखा जाए कंपनी ने जो इसके कंपनी का जो पी एंडल के अंदर डेबिट साइड में अकर सेलरी देखेगा तो सेलरी पता है कंपनी कितना दिखाएगा वो तो दिखाएगा 30,000 ठीक है और 3000 रुपे और अपने जीब से काट के जमा करेगा तो इसका मतलब सर ए कार्ड करेगा 33,000 और अगर कंपनी ने ये 3000 प्लस 3000 अगर गवर्मेंट के पास जमा नहीं कराया अपने पास ही होड करके रख रहा है तो कंपनी के लिए लाइबिटी है कि आज नहीं तो कल उसको ब्याज के साथ जमा करवाना पड़ेगा और ये जो 3000 रुपे ये काट के employee के salary में से certain amount deduct कर लिया जाता है और वो amount जाके हम किसी को government को PF office में deposit करना होता है तो कोई बात नहीं अगर PF office में deposit नहीं किया तो हमारे उपर liability बन गई कि हमें जमा करवाना है किसको जमा करवाना है हमें government office को तो PF हमारे लिए एक तरीके से अगर आपको PF credit में दिख रहा है त ठीक है ना तो यहां पे question में same देखा जाए तो यहां पे कहता है PF remittance include आपका proprietor contribution 50% इसका मतलब मालिक proprietor का मतलब कोन होता है मालिक मालिक भी 50% देगा जो कि इसके अंदर included है यानि total इसके उपर liability जो बन रही है वो total liability कितनी बन रही है सहाब इसके उपर तो simple सी बात है यह 1200 रुपे का जो है यह liability है इसने अभी तक जमा नहीं कराया इसलिए liability में show हो रहा है तो इसको सीधा जाके हम कहां जमा कर देंगे balance sheet के liability में दिखा देंगे तो जो यह हमारा PF था इसको भी थोड़ा side में ही कर लेते हैं देखने के लिए तो जो हमारा यह PF का पैसा था वो liability में दिखा दिया जाए provident fund और that is 1200 और इसके उपर जब adjustment आएगा तो हम देखेंगे ठीक है clear है आपको तो PF का पैसा दिखा दिया rent 2500 रुपे का महिने के हिसाब से यहाँ पे दिखाया जा रहा है 27-500 जबकि आप चेक करोगे अगर 2500 रुपे महिने है और 12 महिने का है तो क्या वाक्य में 27-500 बन रहा है यह चेक करना पड़ेगा तो 2500 इंटू में 12 तो जी यह तो 3000 बन रहा है जबकि आपने rent 2750 ही paid किया है तो rent तो साहब profit and loss debit का part है तो हम यहाँ पे 2 rent तो दिखाएंगे लेकिन rent inside रखना पड़ेगा 2750 क्यूंकि total 3000 था तो add कर देंगे outstanding rent और outstanding rent कितना बन जाएगा minus 2750 यानि 2500 पर मन्त देने का मतलब ही यह था sorry यह plus होगा यह और इसके बाद दूसरी entry कहाँ चले जाएगा liability में outstanding rent यह balance sheet है और यह low आ गया 2500 रुपए ठीक है clear है salary salary में amount नहीं डाला अच्छा भूली गया salary कितने का च्छ्याशट सो का two salary च्छ्याशट सो ठीक है आगे देखा जाए machinery कितने का 39,000 बैलेंशीट की बात कर रहा है तो machinery कितने का है 39,000 तो machinery अब मैंने एक गलती कर दी adjustment नहीं पड़ा पढ़ लेना चाहिए पहले adjustment में क्या कहता है machinery 5,000, sold 4,000 credit machinery account ठीक है sir wages include 1000 रुपे paid wages के उपर adjustment है इसके बाद फिर machinery erection है ठीक है purchase include moped scooter इसके उपर adjustment है proprietor taken goods यानि purchase पे भी adjustment है sundry debtor include become insolvent इसके उपर भी adjustment है electricity outstanding bill पे भी adjustment है goods costing 50,000 destroyed goods पे भी adjustment है इसके बाद कहता है providing depreciation 10% machinery furniture moped scooter provide depreciation 5% building closing stock सारे adjustment पढ़ लिए हमने अब इसको साथ के साथ करते जाते हैं इसके बाद wages पे भी adjustment है that's why हम wages अंदर ही रखेंगे कितने का wages है हाँ तीन हजार इसको अंदर ही रखेंगे इसके बाद wages के बाद आजाओ furniture and fittings तो furniture and fittings की बाद कर रहा है कितने है 5000 थोड़ा gap देखे 5000 इसके बाद है electricity इसके उपर भी adjustment है electricity पे तो यहाँ पे two electricity अंदर लिखेंगे ड़ट लगा दिये कितने रुपे का electricity है 550 इसके बाद trade expense है trade expense P&L का हिस्सा होता है तो इसने इहीं लिखा देंगे trade expense कितने 1500 रुपे ठीक है debtor balance sheet का part है तो चलिए आजाईए debtor के उपर यहाँ debtor दिखाया कितने रुपे debtor है 10,500 इसके बाद interest on loan दे रखा है P&L का part है तो interest on loan कितने रुपे है interest on loan कितना है 900 और इसके उपर भी adjustment है तो insight रखेंगे क्यूंकि आप देखोगे question में debt दिया हुआ है तो आप चलिए लिख लिजए यहाँ पर 900 चलिए हमें थोड़ा size reduce करना है और और जगे चाहिए पेंडल में इसको बढ़ा देते हैं देखने के लिए ठीक है यहाँ तक चल रहा है सब कुछ ठीक interest हो गया commission दो debit में दे रखा है तो two commission आ जाएगा है ना two commission 200 अब आगे आज़ते हैं building दे रखा है 30,000 तो liability assets में आ जाएगा building 30,000 इसके बाद commission building sales दे रखा है 2,5,000 तो आज़ेए 2,5,000 तो आज़ेए 2,5,000 by sales इसके बाद loan 10% है कहता है loan 10% interest rate है that is 10,000 रुपए है तो loan जो दे रखा है liability में आ जाएगा 10% और कितना है हमारा 10,000 अब इसके उपर पूरे साल का ब्याज होगा जब date नहीं दे रखा तो इसके उपर अगर interest निकाले ना तो 1,000 बनता है और आप पहले से देखो interest जो दे रखा था ना आपको that is कितना दे रखा था 900 यानि इसका मतलब सर क्या हुआ कि interest पे 100 रुपए outstanding interest रहेगा that is 100 रुपए और ये बनेगा पूरा 1000 और balance sheet के liability में outstanding interest के नाम से आजाएगा हमारा कितना 100 रुपए है इसके बाद आजाते हैं creditor हमारा 10% creditor कितने का है बताईए 10,000 15,000 15,000 capital दे रखा है 55,000 इसके बाद drawing 5000 तो minus drawing इसके बाद cash दे रखा है 1200 तो cash तो assets में आएगा cash 1200 ये थोड़ा खुला खुला हो गया है ना अब adjustment कहते हैं कहते हैं machinery जो है ना हमारा machinery इसको अब मैंने ये सारा पढ़ लिया है तो मैं एक काम करता हूं न इसको थोड़ा बड़ा करके दिखा देता हूं इसकी जुरत है नहीं ताकि आपको adjustment अच्छे से दिख जाए ये ध्यान दीजेगा ठीक है मिटा देते हैं इसको adjustment में क्या कहता है कहता है एक एक दो हजार बीस यानि सर एक एक दो हजार बीस और हमारा year end होगा 31 तीन दो हजार बीस को हमने machinery खरीदा कितने का 5000 का ओके सरी वर्थ 5000 रुपए का हमने बेच दिया 4000 में यानि इस machinery को हम 9 महने एक machinery कीमत था 5000 उसको पहले हमने 9 महने इस्तमाल किया और फिर बीचा ठीक है क्योंकि year तो हमारा start 14 2019 में ही हो गया था हमने 9 महने इस्तमाल करके बीचा तो सबसे पहले तो डेप लगेगा फिर बीचेंगा और बीचा कितने का 4000 का तो हमने पहले हमें क्या करना पड़ेगा माइनस करेगा पड़ेगा इस पर depreciation और 9 महने का depreciation लगाएंगे और depreciation rate दे रखा है 10% तो 5000 पे 10% डिवाइट 12 इंटू में 9 मैं इधर भी करके दिखा देता हूँ 375 रुपे यानि 5000 पे 10% इंटू में 9 बाइट 12 यानि 375 रुपे तो पहले 375 रुपे का डैप आएगा यानि 5000 में से 375 माइनस करोगे तो 4625 रुपे अब इसको आपने sold कर दिया जाके 4000 का तो यहाँ loss हो गया सर, loss कितने का हो गया 625 रुपे का, समझे बात आप एक जनवरी को start है यह account 31 12 2020 अच्छा यह जनवरी वाला है तो यह जनवरी वाला है तो इसका मतलब साल के सुरू में ही कर दिया इसने का, तो अब ध्यान रखेगा चलो एक बात आप सीख भी गए साथ के साथ यानि यह depreciation आपका जो लगा है वो साल के सुरू में ही बेच दिया, तो डैप तो लगा ही नहीं तो अब डैप नहीं लगेगा इस पे अगर अप्रेल वाला होता तो जो मैं सोच रहा था वैसे होता ठीक है तो इसका मतलब सार इसे आपने simple सा sold किया 4000 का और जो loss count होगा, that is 1000 रुपे loss, loss तो चला जाएगा profit and loss के debit में अब यह नहीं रहेगा यह वाला जो मैंने calculation किया नहीं रहेगा और दूसरा sale जो है, अब देख लेते हैं क्या कहता है and credit machinery account और हमने machinery account को credit कर दिया है wages 1000 रुपे paid for machinery erection charges तो अब इसका मतलब भाई साब आपने कितने का बेच दिया, इसको 4000 का तो सबसे पहले आप अपने machinery को घटा दिजिए, machinery कितने से घटेगा less कर दिजिए machinery को किस से 5000 से, less sold आपका तो machinery पूरे 5000 का निकल गया, है की नहीं minus हो गया, ठीक है और बेच के कितना पैसा आया आपके पास that is 4000, तो 4000 आपके पास पैसा आया होगा, तो आपको cash में add कर देना चाहिए 4000 12 सो थाना पहले तो plus कर दिजिए sold machinery cash में 4000 अब भाई साब, 1000 रुपे का रहे गया नुकसान, तो नुकसान आ जाएगा P&R के debit में to loss on machinery 1000 इसको थोड़ा clear लिख दे loss on machinery ठीक है, समझवा ही बात आपको अगर ये कहता कि sales में include है ये तो हम sales को minus कर देते हैं है ना, जैसे कि पिछले question में investment था हमारा, ठीक है चलिए, आगे क्या कहता है, adjustment में और देख लेते हैं, कहता है wages include 1000 रुपे paid for machinery erection charges, machinery erection क्या होता है, चलो मैं दिखा देता हूँ जहां पर machinery बनाई जाती है ना, उसे बोलते है, erection n, e, r, y, erection e, r, e, c, t, i, o, n ये देखिए image देख लीजे आपने देखा होगा जैसे कि machinery जैसे ये है इस stand पर खड़ा किया गया ना, machinery को that is erection यानि जहां पर आप machinery को लगाते हैं उसके लिए जो base तयार करते हैं उसे बोलते हैं erection simple सा AC बाहर अगर outdoor में लगा रहे हैं तो उसके लिए AC का stand लेना पड़ेगा that is erection तो machinery पर कोई भी erection का खर्चा हो रहा है, तो machinery का ही हिस्सा माना जाएगा, तो machinery का हिस्सा होना चाहिए लेकिन कहता है कि wages में जुड़िया है 1000 रुपे, तो भाई यहां पर पहले तो एक plus करो, आपका erection 1000 और wages में से क्या कर दो minus कर दो, less कर दो, erection 1000 रुपे, ठीक है चलिए, आगे आजाते हैं यह थोड़ा सा जगह ज्यादा लेगा तो इसको हम सभी को नीचे shift कर देते हैं आजाओ सभी को नीचे लिए आता है, ठीक है चलो आगे पढ़ते हैं, question में क्या कहता है question में कहता है purchase, जो हमने खरीदारी करी है include cost moped scooter 5000 scooter तो हमारा assets होता है, लेकिन आपने किस में add-on कर रखा है यह purchase में, तो आपको purchase से क्या कर देना चाहिए इसको, minus और balance sheet के assets में ले जाना चाहिए तो सबसे पहले हम लेके आते हैं balance sheet के assets में किस नाम से, moped moped जानते हो, क्या होता है हाँ पुराने टाइम पे car, scooter वगरा होता था, उसको हम बोला करते है तो moped 5000 और किस में से minus कर दिया जाए less moped 5000 एक असी में से ठीक है चलिए, आगे देखते हैं और क्या कहता है अगर आगे देखा जाए कहता है, proprietor taken a goods costing 1000 रुपे which was no entry has been made यानि मालिक ने 1000 रुपे किसके लिए ले लिया proprietor ने लिया, तो personal use हो गया तो 1000 रुपे, एक तो drawing हो गया सहाब यह, जब drawing हो गया तो एक तो यहां से minus होगा 1000 रुपे, और क्यूंकि goods लिया है, तो एक purchase से भी minus हो जाएगा drawing 1000 रुपे, ठीक है, अब इस पर और भी adjustment है so that इसको हम थोड़ा सा इन सभी को नीचे लिया आते है purchase को उपर loss by fire भी है यहां रखते हैं इसको ठीक है, चलिए sundry debtor include 500 become bed and provide 10% reserve for bed debts okay, sundry debtor पे आप minus करिए पहले 500 रुपे as a bed debts लीजिए 500 अब जो बच गिया हमारा 10,000 इस पे minus कर दीजिए कि आप PFD कितने percent 10% that is 1000, यह कितना बचा 9,000 तो यह 500 और यह दोनों ही आएंगे P&L के debit में तो एक तो आ जाएगा हमारा bed debts पांच हज़ पांसो और एक आ जाएगा PFD एक हजार ठीक है आगे आ जाते हैं electricity outstanding 50 तो liability हो जाएगा एक तो outstanding electricity कितने का 50 और दूसरा कहां चला जाएगा हमारा add हो जाएगा outstanding electricity 50 that is 600 चलिए हमने यह भी पढ़ लिया है goods costing पांच हजार वर destroyed by fire यानि हमारा पांच हजार रुपए का समान आग लगने की वज़े से जल गया तो purchase कम अगर आपको adjustment याद होगा तो क्या करते थे purchase कम अब insurance है नहीं है वो देखेंगे and insurance claim received 4000 receive हो गया 4000 तो 4000 तो मेरे पास receive हो गया तो assets cash में plus हो जाएगा या तो फिर आप bank में भी दिखा सकते है generally ठीक है ना और आपका 1000 रुपए का यहां क्या हो गया loss हो गया ऐसे situation में सबसे पहले minus कर दीजिए purchase loss by fire कितने 5000 अब देखें कितने adjustment हो गया दूसरी entry loss है आपको यहां लिख देते हैं to loss loss by fire loss by fire 1000 और जो पैसा आपको मिल गया है वो या तो cash में plus कर दीजिए या अलग से bank दिखा दीजिए तो मैं यहां पे cash में ही plus कर देता हूँ क्योंकि ऐसे च कुछ बताये नहीं सवाल में तो प्लस क्लीम अगर बोला जाता है कि इन्सौरेंस क्लीम बस है क्लीम रिसीव नहीं हुआ तो बस इन्सौरेंस क्लीम के नाम से दिखा देए यहां बोल रहा है क्लीम रिसीव हो गया तो पैसा मिल क्या होगा भाई कितना मिला होगा 4000 ठीक है अगले point पे चलते हैं प्रवाइड डेप्रिशेशन 10% और मसीनरी तो भाईया अब यह जो मसीनरी बचा है हमारे पास अब सही माहिने में बचा है कितने रुपए का 25,000 और इस पे माहिनस कर देंगे डेप्रिशेशन डेट इस 10% का मतलब वो पच्छिस सो रुपए ठीक है पहला point डन और फरनीचर पे और क्या कहता है मसीनरी के बाद फरनीचर एंड मूपेड पे भी ओके फरनीचर पे भी 10% लोजी डेप्रिशेशन 500 एंड मूपेड पे भी मूपेड पे भी लगाओ माइनस डेप्रिशेशन 500 पे आगे continue में क्या कहता है लेकिन 5% provide करना है depreciation building पे okay building पे minus करो depreciation 5% that is 1500 ठीक है और कहता है closing stock हमारा कितना है सर closing stock हमारा है 12,000 तो यह तो यहीं खतम होगा यहीं दिखा देते है closing stock एक तो assets में आ गया कितने बारा हजार और दूसरा यहां जाएगा buy closing stock 12,000 सभी के सभी depreciation को नीचे दिखा दिया जाएगा यह आ गया जितने भी depreciation है सभी depreciation को एक साथ दिखा देते हैं depreciation plus करके ठीक है लेकिन एक्जाम में यह गलती मत करिएगा एक्जाम में आप अलग-अलग दिखाना है आपने तो देखते हैं कितने depreciation है सर पच्चिस सो पांसो तीन हजार पैंतिस सो पैंतिस सो के बाद पंदरा सो यानि पांच हजार बस पांच हजार डैप है ठीक है तो मैं यहाँ पे पच्चिस सो प्लस पांसो प्लस पंदरा सो और प्लस पांसो यानि कितने का हो गया पांच हजार अब भी चेक कर लिजेगा एक बाद क्लियर क्लोजिंग स्टॉक सब कुछ हो गया और तो कुछ रहा नहीं हमारा अब इसके उपर मैंने कहीं गैप छोड़ा हुआ है छोड़ा हुआ है कहीं भी रही छोड़ा सब कुछ फुल्फिल हो चुका है तो फटा फट से अब बस अड़िजस्मेंट को हम करतो लिया हमने बस टोटलिंग पर फोकस करते हैं अब यह रहा टोटल ध्यान से करना होगा टोटल है 18-5000-1000-5000 that is 169 और यह आ जाएगा 2000 ठीक है ये कुछ भी नहीं रहा तो 2,5,000 और 12,000 और आगे हमारे हैं पर 2,6,__ कि पुरानी बुक में कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत चेंजिस कर दी होगी बाकि आपको सामने कुश्चन है इससे मैंनेज करना पड़ेगा कि टू जीपी कि हां छत्ते सजार यह लेजी और बाइ साइड में आ जाएगा जीपी 36,000 अब टोटलिंग का प्रोसेस देखते हैं बस अकेला यही है लॉस तो नहीं है 2NP कितना रहे हैं यह 3,000 और इधर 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 सब जगह को 14,000 200 चलो आजाते हैं अब यहां पे सिर्फ काम है प्लस NP 14,200 55,000 माइनस में 5,000 माइनस 1,000 प्लस 14,200 63,200 चलिए प्लस पचास रुपए, बारा सो, ढाइस सो, ए दस हजार, सो रुपए, पंदरह हजार, 89, 800, अब इस सब को टूटल को बाहर कर देते हैं, बाइस पान सो, और ये पान सो, पैनतालिस सो, और ये पान सो, ये हो गया बाहर, तीस हजार, अठाइस पान सो, इसका टोटल आठ, 9 nevertheless, और ये पैनतालिस सो, टोटलिंग चेक कर लेते हैं, बाइस पान सो, पैनतालिस सो, बारह हजार, 9, 78, 25, 927, और पैनतालिस सो, ये आगया, 90, ये 98, 200 क्यों आ रहा है, किस में से, तो क्या कर रहे हैं, कि नहीं तो कैश में भी तो एड़ नहीं कर रहे होंगे न यह भी देखो न तुवारा चेक कर लेते हैं 39 प्लस ए मैं वाइनस पांच हजार कि उन्होंने नेट कर दिया चिंता मत करो नौहजार अठाइस पान सो पानवे सो पैंतालिस सो नब्वे दो सो बुक में क्या है बैलन्स एट का टोटल एट हंड़ यहनि चार सो रुप है मोटा मोटा चार सो रुप है कहां छपड़ दिया हमने कहीं माइनस तो गलत नहीं करा पैंतालिस सो पैंतालिस सो आपने पी एंडल प्रॉफिट ही था सेम सब आपका यहां तो कम नहीं है क्योंकि आप टैप कितना है कि यहीं पर फरक आ रहा हुआ चार सो का चौदा छे सो है यह यह चौदा छे सो आना चाहिए अब एक बार अज़ेस्मेंट मसींडी वर्था आशे जड़ पर सोल्ड एक अप्रिल को ही बेच दिया हूँ ठीक है चौदा छे सो इसको ठीक करिएगा अपने बुक के आंसर को तो यह आ जाएगा हमारा नब्बे दो सो नोट डाल देंगे ऐसे कुश्चन में क्या नोट डालेंगे सर नोट मसीनरी सोल्ड रुपीज पांच हजार इनिकलूड इन दे मसीनरी रुपीज ट्विंटी नाइन थाउसंड तो हमने मान लिया है अजम्शन डाल दिया किस में जुड़ा है बात खदम क्योंकि ऐसे कहीं भी पता नहीं चलेगा कई भी है यह पांच हजार रुपे अलग हो चुका है ठीक है बुक में नोट दिया है नहीं दुआ आपको स्लूइशन यह हो गया यह था हमारा एक और कोश्चन और एक ही जगह दिखा देते हैं और आजाए इधर भी आपको दिखा देते हैं यह दो दिखी रायक है और चोटा करना पड़े कैसे जाकर राजाए चलो चोटा करते हैं दिखाने के लिए इसका कोई लास तो होगा इस सब को इधर सिफ्ट मारो और इसको थोड़ा सा चलो तो दिख जाएगा ठीक है यह था हमारा कुश्चन नमबर टैन टोटल कितने कुश्चन है तीस है बत्तिस है पुक से या टैनियर से सर्फ थियोरी कैसे करने थियोरी आपके ज्यादा ज्यादा दस पंदर नमर का वह मैं सारा बता हूँ आप कि तैने कोश्चन है टोटल बुक में एक के सा जिसमां दस तक पुहन चुक है चलिए ग्यारवे क्योश्चन पर चले कोई बात नहीं कुश्चन नंबर 11 कमीशन आफ्टर चार्जिंग ये भी मैं ही करा दूँगा मैं एक ओमवक दे रहा हूं आपको ठीक है और वह ओमवक आप करें यह भी ओमवक में आपको जैसे नहीं होगा न फूरण तो रिजस्टर में आप चोड़ देंगे उतने लएं ठीक है जो समझ में नहीं आएगा फिर बाकी में कराओंगा यह भी ओम्वक में दिया आपको फिस जोड़ा है फंद भी होमथ में रही इस यह यह घ्रियक इंफर्मिश्ण फिर्निट यह यह मैं करा हुँआ फाइनल अकाउंट पार्टनरशिप यह नहीं पारटनरश्फें अभी नहीं कराया है क्ली स अपको पडीव मिलेगा उसमेंहीं नोट करूश करेगा यह भी नहीं करैंब सिपता यह भी नहीं बस दो तीन कोश्चन होमवक में हैं बाकी नहीं है है टोटल कितने कोश्चन बता है आपने नहीं नहीं वैसे ठीक हो जाएगा बस थोड़ा से इसके अंदर होमवक आप थोड़ा फोकस करके कर लो कोई दिक्कत नहीं होगी